ये देखिए मेरी बनाई हुई pani puri कितनी क्रिस्पी है, कितनी क्रंची है और दोनों लेयर की थिकनेस भी सेम है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सरिता। आज आपके साथ शेयर करने वाली हूं pani puri ki recipe. जब भी हम pani puri की पूरी बनाते हैं तो हमें बहुत सारी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। कभी हमारी pani puri फूलती नहीं है, पापड़ी बन जाती है, कभी एक लेयर पतली होती है और दूसरी लेयर मोटी हो जाती है, कभी वो सॉफ्ट हो जाती है बनाने के बाद, कभी वो अंदर से सॉफ्ट होती है, बाहर से क्रिस्पी होती है। तो हम इन सारी प्रॉब्लम को कैसे दूर कर सकते हैं, हम किस तरीके से आटा का, किस तरीके से हम सूजी का यूज़ करेंगे इसमें, जिससे कि हमारी pani puri एकदम परफेक्ट बने। तो इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें। तो चलिए चलते हैं हमारी रेसिपी की तरफ। इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। pani puri की पूरी बनाने के लिए सबसे पहले हम सूजी को रोस्ट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर मोटी सूजी ली है, लेकिन अगर आपके पास बारीक सूजी है तो बहुत अच्छा है, आप बारीक सूजी लें, मोटी सूजी ना लें। सूजी को रोस्ट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप सूजी को रोस्ट नहीं करते हैं तो आप कितनी भी मेहनत कर लें, कितनी भी आप टिप्स और ट्रिक्स आप यूज़ करें, आपकी pani puri परफेक्ट नहीं बनेगी। तो जो भी इम्पोर्टेंट स्टेप्स हैं, टिप्स हैं, उसमें एक ये इम्पोर्टेंट टिप्स है कि आप सूजी को ज़रूर रोस्ट करें। इसमें आपको रोस्ट करते टाइम आपको ना तो घी का इस्तेमाल करना है, ना ही तेल का इस्तेमाल करना है। आपको सूजी को ड्राई रोस्ट करना है 10 से 15 मिनट। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं सूजी को रोस्ट कर रही हूँ और हमारी सूजी रोस्ट हो गई है। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। सूजी हमारी ठंडी हो गई। अब मैं इस सूजी को मिक्सी जार में डाल के ग्राइंड करूँगी। सूजी बारीक होनी चाहिए। अगर आपकी सूजी बारीक है तो भी आप इसको मिक्सी जार में डाल के ग्राइंड करें। इससे क्या होगा, जब भी आप पूरी बनाएंगे तो आप जब डो लगाएंगे तो उसमें आपको बहुत मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। और जब आप पूरी बेलेंगे, अगर पूरी आपकी बहुत पतली हो जाती है तो भी आपकी पूरी फूलेगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने सूजी को ग्राइंड कर लिया है। अब हम डो लगाएंगे। डो बनाने के लिए मैंने एक परात ली है और मैं इसमें डालूंगी आधा कप गेहूं का आटा, जो कि रेगुलर आटा है जिससे रोटी बनाते हैं। आप मैदे का इस्तेमाल ना करें, जैसा मैं बता रही हूँ, एक बार आप उस तरीके से ज़रूर बना के देखें। और मैंने इसमें डाला है आधा कप सूजी, जो कि हमने रोस्ट करके पीसा है। इसमें हम ना तो सोडे का यूज़ करेंगे, ना ही हम इसमें तेल का इस्तेमाल करेंगे। और आप इसका एक सेमी टाइट डो आप बना लें। ये रोटी से हल्का सा टाइट और पूड़ी से हल्का सा लूज़ होना चाहिए।
जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा डो लग गया है। इसको हम रेस्ट के लिए एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। डो अभी हमारा थोड़ा सा टाइट है। जब हम बाद में इसको सेकंड नीडिंग देंगे, जब दोबारा मसाज करेंगे, तब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो इसको हम एक घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ढक कर, या तो आप एयर टाइट डिब्बे में रखें इसको, हवा इसमें नहीं लगनी चाहिए।
जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे डो को रेस्ट करते हुए एक घंटा हो गया है। अब हम इस डो को 8 से 10 मिनट मसाज देंगे। यदि आपको लगता है आपका डो बहुत ज़्यादा टाइट है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर उसको मसाज दे सकते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारा डो पूरी बनाने के लिए तैयार हो गया है। ये ना तो बहुत ही टाइट है, ना ही बहुत लूज़ है। अब हम पूरी बनाने के लिए छोटी-छोटी लोई काट लेंगे, बॉल्स बना लेंगे छोटी-छोटी। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी बड़ी पूरी बनाना चाहते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे बॉल्स बना ली हैं और मैंने इनको हल्का सा फ्लैट भी कर लिया है, चपटा कर लिया है। आपको एक बात और ध्यान रखनी है कि जब भी आप ये प्रोसीजर कर रहे हैं pani puri बनाने का, तो कोई भी पंखा, कोई भी कूलर ऑन नहीं होना चाहिए, कोई भी हवा यहाँ पर इसके कांटेक्ट में नहीं आनी चाहिए, नहीं तो इसमें पपड़ी बन जाएगी और पूड़ी को फुलाना मुश्किल हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने सारी बॉल्स बना ली हैं पूरी के लिए और इसमें मैंने थोड़ा सा वन टीस्पून ऑयल को मैंने स्प्रिंकल किया है और इसमें मिक्स कर दिया है सारी बॉल्स में। ऑयल डालने से जो हमारी बॉल्स हैं वो सूखेंगी नहीं और हमारी पूरी बहुत ही अच्छी फूली फूली बनेगी। और मैं इसके ऊपर हल्का सा आटा को स्प्रिंकल करूँगी और इन सारी बॉल्स को हम एक डिब्बे में करके रखेंगे, हमें इनको खुला नहीं छोड़ना है। अब हम पूरी को बनाना स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं पूरी को बेल रही हूँ। पूरी को हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, पूरी को हमें उतना ही पतला करना है जैसे कि हमारे घर में जो पापड़ आते हैं, लिज्जत पापड़, उससे हमें हल्का सा इसको मोटा रखना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं आपको थिकनेस दिखा रही हूँ इसकी। तो आपको इतनी ही पतली पूरी रखनी है, क्योंकि हमने यहाँ पर सूजी को पीस लिया था तो ये हमारे लिए बहुत ही आसान है। हम पूरी को अगर आप चाहें तो इससे भी आप पतला बेल सकते हैं, लेकिन जब आप उसको सेकेंगे आपकी पूरी बनके तैयार होगी तो बहुत ही उसकी जो लेयर रहेगी वो बहुत ही पतली रहेगी। तो आपको बहुत ज़्यादा पतली पूड़ी भी नहीं बेलनी है, आपको लिज्जत पापड़ जो आता है उससे हल्की सी मोटी बेलनी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और मैंने यहाँ पर पूरी को मैंने इस तरीके से इसको प्लास्टिक पे रखा है। आप भी प्लास्टिक पर ही रखें, आप कपड़े पर ना रखें। काफ़ी लोग नीचे मॉइस्ट कपड़ा रखते हैं, उसके ऊपर पूरी को रखते हैं, लेकिन यदि आप मॉइस्ट कपड़ा यूज़ करते हैं तो उसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि जब भी आप पूरी को उठाएंगे तो वो आपके हाथ में चिपकेगी, तो उससे क्या होगा, पूरी आपकी खिंचेगी। तो जब भी आप इसको फ्राई करेंगे पूरी को तो कभी पूरी फूलेगी कभी नहीं फूलेगी। तो आप जिस तरह से मैंने इसको प्लास्टिक के बीच में रखा है, आप भी इसी तरीके से प्लास्टिक के बीच में अपनी पूरी को रखें। और ध्यान रखें, फ़ैन ऑन नहीं होना चाहिए, पंखा चालू नहीं होना चाहिए जब भी आप ये पूरी बना रहे हैं, क्योंकि जब आप पूरी को बना के रखते हैं तो उसके नीचे की जो लेयर है, जो नीचे का पार्ट है, उसके साथ-साथ ऊपर भी पूरी नहीं सूखना चाहिए। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है। यदि आपका पूरी का ऊपर का पार्ट सूख जाता है, नीचे का अगर मॉइस्ट है, तो भी आपकी पूरी नहीं फूलेगी। चाहे आप सूजी भून के डालें, चाहे पीस के डालें, चाहे आप कितना ऑयल डालें, यदि आपने एक भी मिस्टेक की तो आपकी पूरी नहीं फूलेगी।
तो इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए आपको सारी पूरी को बेल लेना है। आप पूरी को किस तरीके से रख रहे हैं, इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। आपकी पूरी सूखनी नहीं चाहिए किसी भी हालत। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने किस तरह से सारी पूरी को बनाकर रखा है प्लास्टिक पर, आप भी इसी तरीके से रखें। पानी पूरी के साथ रेगुलर जो पानी धनिया पुदीना पत्ती का हम लोग बनाते हैं, उसके वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उस पानी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने सारी पानी पूरी को बेल कर तैयार कर लिया है। अब आता है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेप, और वो है कि हमें इसको कितनी देर तक रेस्ट के लिए छोड़ना है। पानी पूरी को हमें कितनी देर के लिए छोड़ना है। कुछ लोग बोलते हैं इसको हमें पंद्रह मिनट छोड़ना चाहिए, कुछ लोग बोलते हैं तीस मिनट, कुछ लोग पैंतालीस मिनट, कुछ लोग एक घंटे। बट मैंने ये पूरी बनाई है वन ओ क्लॉक को और मैं इसको फ्राई कर रही हूँ फाइव ओ क्लॉक, यानी मैंने इसको चार घंटे का रेस्ट दिया है, इसको चार घंटे के लिए मैंने छोड़ा है। तो आप भी पूरी को कम से कम तीन से चार घंटे के बाद आप फ्राई करें बनाने के बाद। और जब आपने पूरी को रेस्ट के लिए छोड़ा है तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि जब आपने इसको प्लास्टिक में रखा है तो उस प्लास्टिक में कहीं से भी हवा नहीं जानी चाहिए। तो आप इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि इसके चारों तरफ आपको कुछ भी आप वजन रख दें या कुछ भी ऐसा रख दें जिससे कि इसमें हवा अंदर ना जा पाए और हमारी पूरी ना सूख पाए। और आप इसको प्लास्टिक में ही रखें, कपड़े में ना रखें। एक बार जैसे मैं बता रही हूँ, आप एक, एक बार उस तरीके से बनाकर देखें। जैसा कि मैंने बताया, पूरी को रेस्ट करते हुए चार घंटे हो गए हैं। अब इसको हम फ्राई करेंगे। फ्राई करना भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आपने यहाँ पर भी मिस्टेक कर दी तो आपकी पूरी नहीं फूलेगी। तो उसके लिए जब हम पूरी को ऑयल में डालते हैं तो जो इसका जो बेस है उसको हमें तेल में वैसा ही डालना है। तो उसके लिए हम पूरी को पलट कर या तो हाथ से डालते हैं या फिर इस तरीके से करछल पर लेते हैं, जिससे कि हम जो पूरी का बेस पार्ट है वो ऑयल में जाए पहले। तो आपको भी इसी तरीके से बेस को पहले डालना है ऑयल में। अगर आप पूरी को उल्टे तरीके से डालते हैं तो भी आपकी पूरी नहीं फूलेगी। तो आप हमेशा ध्यान रखें कि जब आप पूरी को ऑयल में डाल रहे हैं तो जो बेस है वो जैसा आप पूरी रखी हुई है वैसी ही पूरी ऑयल में जानी चाहिए। तो उसके लिए आपको पूरी को पलट कर लेना है। पानी पूरी बनाने वाले लोग करछल पर इस तरीके से बहुत सारी पूरी को रखकर फिर फ्राई करते हैं, लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगी, सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए मैं इस तरह से कर रही हूँ। मैं आपको यही बोलूँगी कि आप एक-एक करके हाथ से पूरी डालें और फ्राई करें। इस तरह से जब हम करछल से पूरी डालते हैं तो पूरी एक दूसरे से थोड़ी बहुत भी चिपकती है तो भी वो नहीं फूलती है। तो अगर आप एक-एक करके डालते हैं तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा, आपका वेस्ट कम होगा और आपकी बहुत सारी पूरी अच्छे से फूल जाएंगी। अब हम पूरी को फ्राई करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं एक एक करके पूरी डाल रही हूँ। पूरी को हमें उसी तरीके से डालना है जैसे मैंने आपको बताया है।
और टेम्परेचर जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है फ्राई करने का, तो आपको टेम्परेचर बहुत ही हाई रखना है, तभी आपकी पूरी फूलेगी। और जब आप पूरी को तेल में डालते हैं तो आपको उसके ऊपर ऑयल डालना है। आपको इसी तरीके से करछल को हिलाते रहना है जिससे कि ऑयल पूरी के ऊपर आए, तभी आपकी पूरी फूलेगी। यदि आप इस तरीके से करछल से आप ऑयल को नहीं हिलाएंगे, आप पूरी के ऊपर ऑयल नहीं डालेंगे तो आपकी पूरी नहीं फूलेगी। तो आपको एक एक पूरी करके इसी तरीके से आपको ऑयल को हिलाना है या ऑयल पूरी के ऊपर डालना है जिससे कि आपकी पूरी अच्छे से फूल सके। जैसा कि आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बलून जैसी हमारी पूरी फूल रही है। आप भी इसी तरीके से, जैसे मैंने बताया था बेस पहले नीचे जाना चाहिए, तो उसी तरीके से मैं डाल रही हूँ, तभी हमारी पूरियाँ फूल रही हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगी करछल पर करना। जैसे आप देख सकते हैं कि एक के ऊपर एक पूरी है तो ये पूरी चिपक गई है। तो जब आप ऐसे करते हैं तो ऑयल उस पर नहीं जाता है तो पूरी नहीं फूलती है, ज़रा सा भी चिपकता है तो। तो इसलिए आपके लिए अच्छा है कि आप घर में कर रहे हैं, खुद के लिए कर रहे हैं, तो आप एक एक करके डालेंगे। तो आप अगर हंड्रेड पूरी बना रहे हैं तो आपकी आठ दस हो सकता है कि ना फूलें, बाद बाकी सारी पूरी आपकी फूलेगी। तो इस तरीके से पूरी को ऑयल में डाल के ऑयल हिलाते हुए मैं सारी पूरियों को अच्छे से फ्राई कर लूँगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। और पूरी को फ्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक तरफ छः से सात सेकंड लगते हैं, तो एक पूरी को फ्राई होने में दस से बारह सेकंड आपको लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा।
pani puri के पानी और आलू चना मसाला की रेसिपी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप एक बार ज़रूर उसको ट्राई करें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने सारी पूरियों को तल लिया है और हमारी छः सात पूरियाँ जो कि नहीं फूली हैं, बाद बाकी हमारी सारी पूरी फूल गई हैं। तो आप भी इसी तरीके से इस रेसिपी को एक बार मेरे बताए तरीके से ज़रूर बनाएं। तो ये लीजिए दोस्तों, आपकी पानी पूरी की पूरी तैयार है। आप इसे धनिया पत्ती और पुदीना के पानी, हींग पानी, आलू चना मसाला के साथ एंजॉय करिए। तो दोस्तों, यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो please like, share and subscribe my channel और इस पानी पूरी की पूरी को बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि ये कैसी बनी। Thank you, thanks for watching.